बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का क्षेत्र भीषण चक्रवाती तूफान निवार में बदल गया है। तूफान धीरे धीरे तेज हो रहा है और इसके रात तमिलनाडु और पुडुचेरी के तट पर टकराने की संभावना है। इस दौरान 100 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेगी, जो आगे चलकर 145 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच जाएगी। मौसम विभाग इस पर कड़ी नजर बनाए हुए है। चक्रवात का असर भी अब कई इलाकों में देखने को मिल रहा है। चेन्नई और कांचीपुरम में तेज बारिश शुरू हो गई है। तूफान के मद्देनजर दक्षिण पश्चिम रेलवे ने कल के लिए निर्धारित दो ट्रेनों को रद्द कर दिया है। इसके अलावा चेन्नई से आने और जाने वाली 26 उड़ानों को भी रद्द कर दिया गया है। राष्ट्रीय टेस्ट एजेंसी ने कहा कि 26 नवंबर गणित विज्ञान और रसायन विज्ञान को आयोजित यूजीसी नेट 2020 परीक्षा उन सभी परीक्षा केंद्रों के संबंध में अगली सूचना तक स्थगित कर दी गई है, जो पुडुचेरी और तमिलनाडु में स्थित हैं। सीएम एडप्पादी के पलानी स्वामी ने कहा कि चक्रवात निवार के कारण चेन्नई, वेल्लोर, कुडलोर, विलुप्पुरम, नागापट्टिनम, तिरुवूर, चेंगलपट्टू और पेरम्बलूर सहित तमिलनाडु के तेरह जिलों में 26 नवंबर तक राज्यव्यापी सार्वजनिक अवकाश जारी रहेगा। चक्रवात निवार के कारण चेन्नई एयरपोर्ट पर विमान संचालन बुधवार शाम सात बजे से बृहस्पतिवार सुबह सात बजे तक निलंबित रहेगा। चक्रवाती तूफान निवार के मद्देनजर दक्षिण रेलवे ने 26 नवंबर की सात ट्रेनें कैंसिल की। भारी बारिश के बाद चेन्नई के पूनमल्ली के आसपास के क्षेत्र में गंभीर जलजमाव हो गया है। तूफान की वजह से तमिलनाडु, पुडुचेरी और कराईकल के तंजावुर, तिरुवूर, नागापट्टिनम, कुडलोर, चेन्नई, कांचीपुरम, चेंगलपट्टू, मायलादुथिराई, अरियालुर, पेरम्बलूर, कल्लूराची, विल्लुपुरम, तिरुवन्नमलाई के अलग अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मुख्यमंत्री नारायणसामी ने कहा कि लोगों को घर के अंदर रहने की सलाह दी गई है। निचले इलाकों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाना चाहिए। एटी केंद्रों की पहचान की गई है, जहां भोजन और दवाइयां उपलब्ध कराई जा रही हैं। हम 12 घंटे के भीतर बिजली बहाल करेंगे। तूफान के खतरे को देखते हुए पुडुचेरी के मुख्यमंत्री वी नारायणसामी ने कलापेट इलाके के आसपास क्षेत्रों का जायजा लिया। ममल्लापुरम में तेज हवाएं के साथ बारिश हो रही है। आज मध्यरात्रि और कल सुबह निवार तूफान के कराईकल और ममल्लापुरम के बीच लैंडफॉल होने की संभावना है।
मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्र ने कहा कि चक्रवात निवार धीरे धीरे तेज हो रहा है। यह संरचनात्मक क्षति, पेड़ों को उखाड़ने, तिन के घरों को नुकसान पहुंचाने, केले और धान की फसलों को बर्बाद करने में सक्षम है। इस दौरान तेज हवाएं और तेज बारिश होगी। सबसे अधिक प्रभाव पुडुचेरी और कराईकल में होगा। तमिलनाडु में तूफान निवार का असर देखने को मिल रहा है। चेन्नई में भारी बारिश के बाद कई इलाकों में जलभराव हो गया है। चक्रवाती तूफान निवार आज तमिलनाडु के तट से टकराएगा। विभाग के अनुसार चक्रवात निवार अगले 12 घंटों के दौरान एक गंभीर चक्रवाती तूफान का रूप ले लेगा और यह पुडुचेरी के दक्षिण पूर्व में 380 किलोमीटर और चेन्नई से 430 किलोमीटर दूरी पर है। तमिलनाडु और पुडुचेरी के तटों के आसपास कराईकल और मामल्लपुरम के बीच देर शाम तेज हवा के साथ चक्रवाती तूफान पहुंचेगा। तूफान के मद्देनजर तमिलनाडु और पड़ोसी केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के प्रशासन को अलर्ट पर रखा गया है और असुरक्षित इलाकों से लोगों को निकालने सहित एहतियाती उपाय सरकार द्वारा किए जा रहे हैं। तूफान से तबाही की आशंका को देखते हुए एनडीआरएफ ने बचाव कार्य के लिए 22 टीमों को तैनात किया है, जिसमें कुल एक हजार दो।